हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि phonepe में आप अपना upi pin kaise bana सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये मैंने phonepe को यहाँ पर खोल रखा है और phonepe को खोलने के बाद ये आप अपने ऊपर लोगो पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आप ये बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, बैंक अकाउंट। यहाँ पर मेरे चार बैंक ऐड हैं और अगर आपका एक ही होगा तो यहाँ पर एक बैंक शो हो जाएगा। यहाँ पर मैं अपने HDFC bank का upi pin आपको सेट करके दिखाऊंगा और ये मैं अपने HDFC bank पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर यहाँ पर ये देखिए, ये दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, रीसेट और चेंज का। अगर आप पहली बार सेट कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर सेट upi pin का ऑप्शन आएगा और अगर आपने पहले किया हुआ था अपना upi pin set और आप भूल गए हैं तो आपको रीसेट और चेंज का ऑप्शन शो होगा। ये मैं यहाँ पर रीसेट के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आप सेट upi pin के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो हो जाएंगे, aadhar card का और डेबिट कार्ड का। और aadhar card se upi pin kaise set करते हैं उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो में मैं आपको डेबिट कार्ड से ही बताऊंगा कि डेबिट कार्ड से आप अपना upi pin kaise set कर सकते हैं। ये आप डेबिट कार्ड का ऑप्शन चूज़ कर लीजिए और उसके बाद ये प्रोसीड के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपके पास उस बैंक का डेबिट कार्ड, ATM card आपके पास ही होना चाहिए, डेबिट कार्ड। और यहाँ पर आप अपने डेबिट कार्ड के लास्ट छः डिजिट डाल दीजिए और ये नीचे डेबिट कार्ड की एक्सपायरी डेट जो आपके डेबिट कार्ड पर लिखी होती है एक्सपायरी डेट, वो यहाँ पर डाल दीजिए और ऊपर अपने डेबिट कार्ड के लास्ट वाले छः डिजिट डाल दीजिए और उसके बाद ये प्रोसीड के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा। आपको बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगी, या तो वो अपने आप ही एंटर हो जाएगी या आप मैसेज में से यहाँ पर देखकर एंटर कर देना और उसके बाद ये नीचे सही के निशान पर आप क्लिक कर देना। और इसके बाद आपको ATM pin के लिए भी आ सकता है। जैसे अगर मैं अपने स्टेट बैंक का upi pin set करता हूँ तो वहाँ पर मेरे को ATM pin डालने का कोई भी ऑप्शन नहीं आता, मेरे को upi pin बनाने का ही ऑप्शन आ जाता है। अगर आपको ATM pin का ऑप्शन आए तो आप अपने ATM का पिन भी यहाँ पर एंटर कर देना और उसके बाद ये नीचे सही के निशान पर क्लिक कर देना। इसके बाद आपको आएगा सेट upi pin का ऑप्शन। ये अलग-अलग बैंकों के हिसाब से अलग-अलग आता है। आपको छः डिजिट का upi pin बनाने के लिए भी आ सकता है और आपको चार अंक का upi pin बनाने के लिए भी आ सकता है। जैसे मैं अगर अपने स्टेट बैंक का upi pin set करता हूं तो वो मेरा छः अंकों का सेट होता है और अगर मैं अपने HDFC bank का upi pin set करता हूं तो वो मेरा चार अंकों का सेट होता है।
ये upi pin आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सेट कर सकते हैं। आप एक दो तीन चार मत करना, कोई यूनिक सा ही करना। और ये upi pin आप सीक्रेट ही रखना, अपने तक ही रखना, किसी को भी मत बताना, क्योंकि इसी upi pin से आप सारी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अपना upi pin यहाँ पर एंटर करने के बाद ये नीचे सही के निशान पर आप क्लिक कर देना। और कंफर्म upi pin में भी वही upi pin एंटर करके ये नीचे सही के निशान पर आप क्लिक कर देना। और ये देखिए, ये हमारा upi pin सेट हो गया है और ये बैंक की तरफ से भी हमको मैसेज आ गया है कि आपका upi pin सेट हो गया है। इस तरह से आप अपना upi pin सेट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।